हेलो दोस्तों, मैं Jitendra कुमार Dewangan हमारे इस YouTube channel learn and crack में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोग पढ़ेंगे THYMUS GLAND। बहुत हम लोग पिछले क्लास में पीनियल ग्लैंड पढ़ चुके हैं, थायराइड पढ़ चुके हैं, पैराथायराइड पढ़ चुके हैं, पिट्यूटरी, हाइपोथैलेमस, ये सभी को हम लोग पढ़ चुके हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे THYMUS GLAND। THYMUS GLAND body का ऐसा ग्लैंड है जिसका साइज बढ़ती उम्र के साथ क्या होता जाता है, घटते जाता है। जैसे बचपन में इसका साइज कैसा होगा, बड़ा होगा। जैसे बुढ़ापा, जैसे बुढ़ापे व्यक्ति में देखें, बूढ़ा व्यक्ति में देखें तो इसका साइज क्या हो जाएगा, छोटा होता जाता है। ठीक है, तो ये ऐसा ग्लैंड है जो साइज के मतलब उम्र बढ़ते बढ़ने के साथ इसका साइज छोटा होता जाता है। ठीक है, तो THYMUS GLAND के बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो THYMUS GLAND, ठीक है, तो THYMUS GLAND होता कहाँ है, THYMUS GLAND होता कहाँ है? तो THYMUS GLAND देखो आपको कहाँ दिख रहा है, ये है अपना THYMUS GLAND। क्या है ये अपना, ये THYMUS GLAND है। THYMUS GLAND कहाँ पर दिख रहा है, ये देखो THYMUS GLAND के जस्ट ऊपर क्या दिख रहा है, अपना दिख रहा है स्टर्नम, या इसको क्या बोला गया है, ब्रेस्ट बोन बोला गया है, स्टर्नम दिख रहा है। मतलब कि कैसा पाया जाता है, स्टर्नम के पीछे, मतलब बिहाइंड द स्टर्नम। और ये दोनों लंग्स, ये क्या है, लंग्स, ये है लंग्स और ये है लंग्स। ठीक है, तो दोनों लंग्स के बीच में और स्टर्नम के पीछे, तो बिहाइंड द स्टर्नम और बिटवीन द लंग्स। कहाँ पाया जाता है, बिहाइंड द स्टर्नम और बिटवीन द लंग्स। ठीक है, ये हुआ अपना। उसके बाद आप लोग को और अच्छा से क्लियरिफाई करते हैं कैसा दिखता है। तो देखो कैसा दिख रहा है, हम लोग अभी बताया कि कैसा दिख रहा है, दोनों लंग्स के बीच पाया जाता है। ये अपना लंग्स हुआ, ये अपना लंग्स हुआ, ठीक, क्या है अपना लंग्स है। तो दोनों लंग्स के क्या पाया रहा है, बीच में ये अपना THYMUS GLAND पाया जा रहा है। इस ये अंदर का भाग है, रिब्स के अंदर का भाग है। ठीक, क्योंकि फेफड़ा हमारा होता है, जो लंग्स होता है वो, वो रिब्स के अंदर होता है, और उसके ऊपर में, इसके ऊपर में क्या रहेगा, THYMUS GLAND के ऊपर में क्या रहेगा, अपना स्टर्नम रहेगा, जिससे आकर, अ, सभी रिब्स आकर सामने में जुड़ते हैं। ठीक है, तो ये THYMUS GLAND ये है। तो THYMUS GLAND में भी कैसा दिखता है, उसमें भी लोब्यूलर स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है, लोब्यूलर स्ट्रक्चर होता है। इसमें भी कितने लोब होते हैं, दो लोब होते हैं। जैसे थायराइड ग्लैंड में भी दो लोब होता है, ऐसे बात किए थे, उसी प्रकार इसमें भी लोब्यूलर स्ट्रक्चर होता है। इसमें बहुत सारे क्या पाए जाते हैं, ये लोब्यूल पाए जाते हैं। ठीक है, इसी को हम लोग, हम लोग देखेंगे कि डेफिनेशन के फॉर्म में देखेंगे कि देखो ये, ये सभी अभी जितना चीज़ बताया हूँ वो सभी अपना, अ, एनसीईआरटी में कवर हो जाएगा। ठीक है, ये है अपना THYMUS GLAND। तो THYMUS GLAND होता क्या, देखो डेफिनेशन क्या, the thymus gland is a lobular structure located on a between the lungs और behind the sternum, behind the sternum ventral side of aorta. अब वेंट्रल साइड यहाँ पर बोला गया है वेंट्रल साइड, वेंट्रल साइड मतलब सामने का भाग, डोर्सल मतलब पिछले भाग, वेंट्रल साइड मतलब अपना चेस्ट वाला साइड, तो चेस्ट वाला साइड मतलब वेंट्रल साइड उसको बोलते हैं, और बैक वाला साइड अपना डोर्सल साइड। तो वेंट्रल साइड ऑफ एरोटा, तो स्टर्नम क्या बोला है, बिहाइंड द स्टर्नम, स्टर्नम के पीछे वेंट्रल वाले भाग में, सामने के भाग में पाया जाता है। ऐसे देखेंगे, ऐसे खड़े हो तो अपने चेस्ट वाले एरिया में पाया जाएगा। क्या पाया जाएगा? THYMUS GLAND। तो वेंट्रल साइड में पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? वेंट्रल साइड में पाया जाता है, बिहाइंड द स्टर्नम और बिटवीन द लंग्स, लंग्स के बीच में और स्टर्नम के पीछे, ठीक है। Thymus play a major role in the development of immune system. इसमें अब देखो इसके बारे में हम डिटेल में तो हम लोग किसमें पढ़ेंगे, जब ट्वेल्थ में इम्यून सिस्टम वाला जो चैप्टर है, डिसीज वाला जो चैप्टर है, उसमें हम लोग इसको डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसका मेन रोल अभी तो हम लोग थोड़ा बहुत पढ़ेंगे कि इसका रोल क्या होता है। इसका रोल होता है इम्यून सिस्टम में होता है। ये इम्यून सिस्टम को क्या करता है, जिस इसके द्वारा थाइमस ग्लैंड के द्वारा जो हार्मोन निकलता है वो क्या करता है, इम्यून सिस्टम में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये क्या करता है, डेवलपमेंट ऑफ इम्यून सिस्टम, क्या करता है, डेवलपमेंट ऑफ इम्यून सिस्टम। तो इम्यून सिस्टम को क्या करता है, ये डेवलप्ड करता है। क्या करता है, इम्यून सिस्टम को ये डेवलप करता है। तो this gland secrete the peptidal hormone, क्या करता है, this, this gland secrete the peptidal hormone called thymosin. क्या निकलता है, थाइमोसिन रिलीज होता है। अब ये थाइमोसिन रिलीज हो रहा है, कहाँ से रिलीज हो रहा है, थाइमस ग्लैंड से। तो थाइमोसिन हार्मोन निकल, इसका भी कुछ बॉडी में इंपॉर्टेंट रोल होगा। तो किसमें रोल है, इम्यून सिस्टम में। किसमें है, डेवलपमेंट ऑफ इम्यून सिस्टम, ठीक है। तो इम्यून सिस्टम के डेवलपमेंट में रोल प्ले करता है। अभी कैसे रोल प्ले करता है उसके बारे में देखते हैं, ठीक है। अब thymosin play major role in the differentiation of T lymphocyte. क्या बोला गया है, टी लिम्फोसाइट के डिफ्रेंसिएशन में रोल प्ले करता है। अब T lymphocyte which provide cell, cell mediated immunity. अब ये क्या करता है, थाइमोसिन हार्मोन है वो टी लिम्फोसाइट के डिफ्रेंसिएशन में क्या करता है, हेल्प करता है। अब ये टी लिम्फोसाइट क्या करता है, जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। मतलब ये है जैसे हम लोग ऑर्गन ट्रांसप्लांट करते हैं तो उसमें ये हेल्प करता है। कैसे कि हम लोग किसी भी का बॉडी का ऑर्गन, जैसे हम लोग लीवर ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, by the way liver transplant कर, तो किसी भी व्यक्ति का लीवर तो हम लोग ले नहीं सकते ना दे सकते हैं जब तक कि उसका सही तरह से मैच नहीं, जैसे जिस प्रकार ब्लड को डोनेट करते हैं तो पहले ब्लड का चेकिंग करते हैं ना, उसी प्रकार ऑर्गन भी डोनेट करते हैं तो इसमें भी क्या होता है, चेकिंग होता है, एक प्रोसेस होता है। तो उसमें कौन हेल्प करता है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, मतलब टी लिम्फोसाइट हेल्प करता है, ठीक है। और उसके और इसका फंक्शन क्या बोल रहा है, which provide cell mediated immune हो गया। In addition thymosin also promote the production of antibiotic To provide humoral immunity. अब क्या हो रहा है, the promote the production of antibiotic, मतलब ये टी लिम्फोसाइट को डिफ्रेंशिएशन में हेल्प कर रहे हैं। अब एंटीबायोटिक के प्रोडक्शन में भी हेल्प करता है। अब एंटीबायोटिक कौन प्रोड्यूस करता है, जो बी लिम्फोसाइट होता है ना अपना, एक होता है बी लिम्फोसाइट, एक होता है टी लिम्फोसाइट। तो बी लिम्फोसाइट होता है वो क्या करता है, एंटीबॉडीज़ के प्रोडक्शन में हेल्प करता है, जो ह्यूमरल इम्यूनिटी। ह्यूमरल इम्यूनिटी मतलब जो ऐसे हम लोग बचपन में हमको क्या देता है, टीका दिया जाता है, जैसे पोलियो का टीका हुआ या सब बहुत से डिसीज का दिया जाता है टीका। तो उसका टीका क्यों दिया जाता है कि को हमारे बॉडी में उसका एंटीबॉडी रहेगा, एंटीबॉडी रहेगा, अगर उस बाद में उसी वायरस या बैक्टीरिया का क्या हो जाएगा, एंटीजन बाद में अटैक करेगा तो हमारे बॉडी में उसके खिलाफ एंटीबॉडी बन जा रहेगा, तो उसको क्या, उससे क्या करेगा, अटैक करेगा, उसको मतलब लड़ेगा, जो एंटीजन बाहर से आएगा उसको मार देगा। इस कारण हमको बचपन में टीका दिया जाता है। तो ह्यूमरल इम्यूनिटी किससे रिलेटेड है, एंटीबायोटिक प्रोडक्शन वाला में है, ठीक है। तो किसमें रोल प्ले पहला टी लिम्फोसाइट में डिफ्रेंसिएशन में जो सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी है, और दूसरा है in addition thymosin promote the production of antibiotics to provide humoral immunity, ठीक। Thymus is degenerated in old individuals resulting in a decreased production of thymosin. क्या बोल रहा है, ये थाइमस जो ग्लैंड मैं शुरू में बताया था कि थाइमस ग्लैंड ऐसा ग्लैंड है जो क्या होता है, धीरे धीरे उम्र बढ़ते के साथ इसका डिजनरेट होते जाता है, मतलब इसका साइज क्या होता है, घटते जाता है। ओल्ड में इसका साइज क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, जिसके कारण थाइमोसिन हार्मोन रिलीज कम हो जाता है। अब थाइमोसिन हार्मोन रिलीज कम हो रहा है तो इम्यून सिस्टम अब डिस्टर्ब हो जाएगा, तो इम्यून सिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा, इसके कारण क्या हो जाएगा, ओल्ड व्यक्ति में क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा। क्या वीक हो जाएगा, इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, किसमें, ओल्ड व्यक्ति में। इसी के कारण बोलते हैं, जैसे अभी का केस चल रहा है कि अभी कोरोना वायरस जो बूढ़े व्यक्ति को ज़्यादा हो रहा है, ऐसे टाइप का मतलब केस चल रहा है। जैसे कुछ भी काम चल रहा है तो बूढ़े व्यक्ति जो साठ साल से अधिक वाला है उसको काम में नहीं बुलाया जाता, क्यों? क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम क्या हो रहता है, वीक हो गया है। अब वो कुछ भी थोड़ा सा भी वायरस अगर उसके ऊपर आ जाए तो उसके ऊपर आसानी से अटैक कर सकते हैं। कौन? वायरस उस व्यक्ति के ऊपर आसानी से अटैक कर देगा, उसका इम्यून सिस्टम क्या है, वीक हो गया है। इसी कारण बोलते हैं कि उसको बाहर से भी नहीं जाना चाहिए। उसी को उसी को बोल रहे हैं कि अभी कि वृद्ध व्यक्ति को घर में रहो, ऐसे टाइप का बोल रहे हैं। तो क्यों बोल रहे हैं, थाइमोसिन हार्मोन का सिक्रेशन कम हो जा रहता है और उसका जो वो है कि इसका थाइमोसिन हार्मोन रिलीज कम हो रहा है, जिसके कारण उसका इम्यून सिस्टम वीक हो गया रहता है। तो ये हुआ अपना थाइमस ग्लैंड, ठीक है। क्या है होता है, पाया जाता है behind the sternum between the lungs पाया जाता है, और इसमें थाइमोसिन इम्यून सिस्टम के डेवलपमेंट में रोल प्ले करते हैं, टी लिम्फोसाइट के डिफ्रेंसिएशन में और एंटीबायोटिक प्रोडक्शन में हेल्प करता है, और इसका साइज क्या होता है, होता जाता है, डिक्रीज होते जाता है बढ़ती उम्र के साथ, ठीक है। इतना समझ आया।
इतना समझ आ गया। देखो इसी को एक बार और डायग्राम में दिखा देता हूँ। देखो कैसा दिख रहा है, दोनों लंग्स, ये लंग्स है, दोनों लंग्स के बीच, और यहाँ पर इसके सामने में क्या पाया जाएगा, स्टर्नम पाया जाएगा, क्योंकि ये रिब्स के अंदर का भाग है। तो ये है अपना थाइमस ग्लैंड। और थाइमस कैसा होता है, लोब्यूलर स्ट्रक्चर होता है, जो डेफिनेशन के हिसाब से ही है, अपने बुक में दिया है वही है। और इसमें दो लोब होते हैं, राइट एंड लेफ्ट लोब, ठीक है। और इसमें किसमें हेल्प करता है ये अपना इम्यून सिस्टम में, डेवलपमेंट ऑफ इम्यून सिस्टम, ठीक है। तो हमारा थाइमस ग्लैंड यहीं कंप्लीट होता है, क्योंकि ये इसको ज़्यादा बाहर से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इसी के अंतर्गत अपना सभी चीज़ कवर हो जाता है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल में तो हम लोग उसमें डिसीज वाले चैप्टर में पढ़ेंगे ही। तो ओके, thank you. हमारे चैनल में अगर आप लोग नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए एंड।